Hello everyone, welcome to JEEtpoint. आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर है previous year question chemical bonding. Chapter complete हो गया था नौ पार्ट में, आप लोग नहीं देखें तो प्लीज़ विजिट कीजिए। आज हम स्टार्ट करते हैं प्रीवियस ईयर कुछ क्वेश्चंस JEE Mains का। प्रीवियस ईयर से एक आइडिया लग जाता है क्या किस टॉपिक पे ज़्यादा फोकस कर रहा है। स्टार्ट करते हैं अपना पहला क्वेश्चन है हमारा, Consider the following statement. NF3 molecule has trigonal planar structure. Bond length of N2O2 is shorter than इतना isoelectronic molecule और ions have identical bond order. Dipole moment of H2S is higher than the of water molecule. कौन सी statement are, choose the correct answer from the following. देखते हैं, देखिए NF3 molecule है ट्राइगोनल प्लेनर, ये तो भाई गलत है, सीधा सीधा। Bond length of N2 is shorter than, हाँ भाई शॉर्टर होता है, इसमें N2 में 3 और O2 में डबल बॉन्ड होते हैं, इसलिए statement. Isoelectronic molecule है आइडेंटिकल बॉन्ड ऑर्डर, एकदम बात सही है। और dipole moment of H2S नहीं, वाटर का ज्यादा होता है, तो ये स्टेटमेंट गलत। तो बी और C, option number B and C किसमें है, B and C, option number D. Next, next question है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, match the following. Weak molecular force of attraction, hydrogen bonding, heavily branched polymer, highly densely polymer. अच्छा, इसमें आपको मैच करना है क्या, वीकली इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कौन सा होगा और हाइड्रोजन बॉन्डिंग किसमें होगा सबसे ज्यादा, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग सबसे ज्यादा किसमें होगा, तो अगर हम इसका मैच करते हैं तो इसका जो मैच करेंगे हम, इसमें हम जो मैच करेंगे तो इसका आंसर ए का थर्ड आएगा, ए का थर्ड, ए का third weak intermolecular force of attraction इसमें है टू क्लोरो वन थ्री ब्यूटाइन। अगर हम बी का फर्स्ट बात करें हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हेक्सामिथाइल डायअमाइन इसमें है, और, और सी फोर, सी का फोर्थ, सी का option number four phenol formaldehyde, और पांचवे का बचा क्या, highly densely polymer A L E T three plus T I C L four. तो इसका ऑप्शन क्या हो गया, answer number D, answer number D. Next question हमारे पास क्वेश्चन है given SO2 and H2O both possess V-shaped structure. Second statement, the bond angle of SO2 is less than that of H2O. Answer इसका क्या, statement one is correct but statement incorrect. क्या SO2 and H2 both possess V shape, ठीक है, हाँ भाई, अगर हम वाटर का बनाए, सॉरी, अगर हम वाटर का ड्रॉ करें तो एक H एक H, दो लोन पेयर, तो V shape हुआ, हम बोलेंगे V shape. इसी तरह SO2 का the bond angle of SO2 is less than H2O, ये गलत है स्टेटमेंट। आंसर इसका केवल वन, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, D, option number D. Answer इसका क्या हो जाएगा, option number D.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करें, in which of the following process bond order increase and paramagnetic character change to diamagnetic one. अच्छा, बोला है बॉन्ड ऑर्डर किसमें बढ़ेगा, O two, O two plus में जाएँगे तो बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, और पूछ रहा paramagnetic character change to the diamagnetic. हमने बताया था कि O two, O two plus, हमने एक ट्रिक बताया था कि अगर किसी, अ, का बॉन्ड ऑर्डर, जैसे हम कहें कि अगर हम 10 से लेके 20 इलेक्ट्रॉन तक एक ट्रिक बताया था आप लोग को कि बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, उस हिसाब से आप लोग देखिएगा तो इसमें NO से NO प्लस हम जाएँगे तो बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज होगा और पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर चेंज होगा यहाँ पे डायामैग्नेटिक। रीजन क्या है कि डायामैग्नेटिक का यहाँ पे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, क्या हो जाएँगे, due to the paired electron के कारण। क्यों, ये कब आया था, जेईई मेंस 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अ, C L F three at room temperature is, पूछ रहा है कि C L F three at room temperature क्या है, कलरलेस लिक्विड होता है विथ स्क्वायर पिरामिडल ज्योमेट्री। इसकी ज्योमेट्री आप लोग हमने ट्रिक बताया था कैसे, सी एल एफ फाइव है तो इस भाई सी एल एफ फाइव तो हमने एक ट्रिक बताया था A B N L M, total number of valence electron कितना, सात प्लस सात इंटू पांच, तो टोटल valence electron कितना हो गया पैंतीस प्लस सात पांच बारह फोर्टी टू। तो आठ से डिवाइड हम कर देते थे तो हमको बॉन्ड, अ, इस नंबर ऑफ बॉन्ड पता चल जाता था। तो फोर रिमाइंडर को टू से divide one, four plus one hybridization इसका आ जाएगा पांच, और पांच hybridization क्या होता है तो S P three, S P three D two, sorry S P three D आएगा, एस पी थ्री डी है, और जब एस पी थ्री डी है तो किसके अलोंग आता है, स्क्वायर पिरामिडल ज्योमेट्री आती है, और क्या होता है, कलरलेस लिक्विड होता है। जेईई मेंस 2023 का क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारे पास question, among the following compound the one with so high dipole moment, highest dipole moment किसमें होगा, इसमें, ये सब में, तो इसका आंसर क्या है, ये। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है the bond order and magnetic property of acetaldehyde ion are same as that of. अच्छा, बॉन्ड ऑर्डर और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी पूछ रहा है एसिटल्डिहाइड आयन, एसिटल्डिहाइड आयन, तो इसका आंसर हम देख लेते हैं, इसका आंसर क्या है, सी एनओ प्लस का, इसका आंसर क्या है, एनओ प्लस का। सेकंड है SbCl5 is more covalent than SbCl3. The higher oxide of halogen also tend to more stable than the lower ones. इस, इस, both statement 1 and 2 correct है। क्यों? SbCl5 is more covalent. SbCl5 covalent ज्यादा है, covalent ज्यादा होने का कारण क्या है? Covalent ज्यादा होने का कारण क्यों? पोलराइजिंग पावर ज्यादा है, किससे? SbCl3 से। अगर स्टेटमेंट 2 की बात करें, the higher oxide oxide of halogen also tend to be more stable than the lower, ठीक, ये बात भी सही। हायर ऑक्साइड हाइलोजन के जो हायर ऑक्साइड होते हैं वो ज्यादा स्टेबल होते हैं देन लोअर। स्टेटमेंट दोनों ट्रू है, तो इसका मतलब both statement 1 and 2 are correct. Next question है हमारे पास, Which of the following pair is an example of polar molecule solid. पूछ रहा है कि कौन किसका एग्जांपल पोलर मॉलिक्यूल सॉलिड का है, तो SO2 and NH3, SO2 and NH3 क्या है, पोलर के साथ साथ क्या है, ये मॉलिक्यूलर सॉलिड में भी कंसीडर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the maximum number of lone pair of electron in central atom. तो सिंपल है, हमने क्या बताया था, trick A B N L M, तो यहाँ से लोन पेयर हमको पता चल जाता था। तो क्या ट्रिक था, ट्रिक क्या था कि अगर हमको नंबर ऑफ बॉन्ड निकालना है, नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड के लिए हम क्या लगाते थे कि total number of valence electron, total number of valence electron divide कर देते थे 8 से, और जो रिमाइंडर है, रिमाइंडर हमारे को क्या बताता था, रिमाइंडर हमको बताता था लोन पेयर। क्या हो जाता था, रिमाइंडर को, जो रिमाइंडर आया अगर रिमाइंडर को 2 से डिवाइड कर दें तो हमको क्या पता चल जाता था, नंबर ऑफ लोन पेयर। अगर एक एग्जांपल हम करके देख लेते हैं, जैसे XeF4 valence electron XE में 8 प्लस फ्लोरीन में 7 इंटू चार, अट्ठाईस प्लस आठ, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स, इसको 8 से डिवाइड कर दे रहे हैं, 4 आ जाएगा, और रिमाइंडर क्या बचा, 4, 4 से डिवाइड कर दें 2, तो 2 मतलब four low, sorry, four sigma plus 2 lone pair, तो मतलब क्या hybridization एच किसके बराबर 6, और 6 को हम क्या बोलते हैं S P three D two, S P three D two क्या पूछा, नंबर ऑफ, इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछा है कौन सी स्पीसी में, तो एस, इस, इसमें कितना आया 2, इसी तरह सल्फर में निकाल इसमें, तो इसमें हम जब निकालेंगे तो हम देखेंगे सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन हमारे पास आ रहा है आई थ्री माइनस में, सबसे ज्यादा किसमें थ्री, थ्री, आंसर क्या हो जाएगा आई थ्री माइनस में सबसे ज्यादा लोन पेयर, ये इसका एग्जाम्पल भी है। नेक्स्ट है लिस्ट द स्पीसीज, अच्छा मिलाना है क्या, एच थ्री ओ प्लस क्या है, एन एच फोर एस्टल्डिहाइड आयन और C L O two minus. Correct करना क्या है कि इसका शेप से मिलाना है, जैसे acetaldehyde N H four plus C L O two, अभी एन एच फोर प्लस देखो रिपीट करता है क्वेश्चन, एन एच फोर और एस्टल्डिहाइड आयन, इसके पहले क्वेश्चन आया था, तो इसका आंसर जो इसका आंसर आएगा वो ए का थर्ड, ए का थर्ड एच थ्री ओ प्लस क्या है पिरामिडल, और बी का सेकंड एस्टल्डिहाइड का लीनियर, और तीसरा सी का फर्स्ट मतलब एन एच फोर का टेट्राहेड्रल और सी एल ओ टू का क्या हो जाएगा बेंट हो जाएगा, क्या हो जाएगा बेंट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका C, option number C. Next question है हमारे पास, question number the number of molecule form the following contain only 2 lone pair. आप फिर वही ट्रिक्स निकाल देंगे कि किसमें सबसे ज्यादा लोन पेयर है। इसमें देख लीजिए number of molecule having 2 lone pair which are H two O two N two N two and C O X G F have 2 lone pair on central but are, are asked about the lone pair in molecule. पूछा है लोन पेयर मॉलिक्यूल में, क्वेश्चन ध्यान दें, number of molecules which have the content only 2 lone pair. अब भाई मॉलिक्यूल पूछा है तो पहले तो मॉलिक्यूल एफ टू हुआ और एन टू हुआ, तो हमको एन, जिसमें लोन पेयर पूछा है तो number of molecule having only 2 lone pair of electron 3, लेकिन हमको मॉलिक्यूल पूछा है तो मॉलिक्यूल में एन टू हो जाएगा हमारे पास। नेक्स्ट है नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the pair of from which the following pair having both compound with at net non zero dipole moment, जिसमें नॉन जीरो डाइपोल मोमेंट है, मतलब आंसर इसका हो जाएगा C H two C L two और C H C L three. Non dipole मतलब कि नेट जीरो डाइपोल मोमेंट ना हो। Next, the compound which does not exist, इसमें बताना है कौन सा कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करता, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, N O two exist नहीं करता, इसको आप <coughs> देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the number of bent shape molecule, bent shape, इसमें आप बेंट शेप देख लीजिए कौन कौन सा, एस ओ टू हो जाएगा, एस ओ थ्री हो जाएगा और बस इसमें दो ही है, S O two and S O three, sorry S O two नहीं एस ओ टू है, सॉरी एस ओ टू हो गया और इसमें हो गया O three and I three minus, मतलब इसमें तीन, टोटल कितना, इसका आंसर कितना आ जाएगा, टोटल तीन। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपना इसमें the sum of the lone pair present on the central atom of the inter halogen, क्या पूछा, sum of the lone pair present on the central atom of the inter halogen I F five. अच्छा दोनों में I F फाइव और I F सेवन में लोन पेयर पूछा है, तो भाई आई, आई के सात प्लस हम लोन पेयर ट्रिक पाँच और सात पचे पैंतीस, पैंतीस और सात पंजा फोर्टी टू, आठ दूनी आठ पंचालीस, तो रिमाइंडर टू से टू, मतलब इसमें कितना आया, इसमें एक lone pair, number of lone pair पूछा है, तो I F सेवन में इसी तरह हम निकाल लेंगे, तो सात प्लस सात सत्ता उनचास और सात छप्पन, आठ सत्ते छप्पन, इसमें जीरो, तो वन प्लस जीरो बराबर वन, इसका आंसर कितना आ जाएगा वन, आंसर कितना आएगा वन। क्या देख लेते, I have seven central atom iodine है, सेवन वैलेंसी आयोडीन मॉलिक्यूल, ये जीरो इसमें वन, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा वन, आंसर कितना आ जाएगा वन। नेक्स्ट हम देखते हैं the number of species atom following carrying single pair, single lone pair on central. फिर वही ट्रिक से आपको हमने बार बार बोल रहा है, लोन पेयर पूछ रहा है, तो लोन पेयर के लिए हम लिख दे रहे हैं सिग्मा बॉन्ड के लिए क्या करना है, total valence electron, total valence electron को डिवाइड कर देना आठ से। अगर लोन पेयर निकालना है तो लोन पेयर निकालने के लिए रिमाइंडर जो आएगा इसके बाद रिमाइंडर को डिवाइड कर देना किससे, टू से, रिमाइंडर को डिवाइड कर देना टू से, हमको लोन पेयर निकल जाएगा। एक बार कर लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है असर्शन, क्या है assertion reason, butane one ol has higher boiling point than ethoxy ethane. देखिए इथॉक्सी इथेन है, समझिए यहाँ ऑल है, यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से लगेगा, बता रहे हैं extensive hydrogen bonding lead to stronger association of extensive, ठीक, in the light of choose the correct, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, both assertion and reason are true, both सही है, क्यों, इसका हायर बॉइलिंग पॉइंट क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग पहला, R is the correct explanation of A B, क्यों, extensive hydrogen bonding lead to stronger association, stronger होगा तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, मतलब क्या, बेहतरीन क्वेश्चन था, A and B both true. Next question है हमारा, The number of following factor which affect the percentage of covalent character of ionic is called polarizing power of cation. ये पोलराइजिंग पावर, फिर एक्सटेंट ऑफ डिस्टॉर्शन, हाँ कितना डिस्टॉर्शन, पोलर, पोलराइजेबिलिटी ऑफ एनायन, डी वाला नहीं, तो इसका आंसर ए बी और सी होगा। इसका आंसर ए बी एंड सी। क्यों, हमने बताया था covalent character, covalent character directly proportional है पोलराइजिंग पावर किसके, एनायन के, सॉरी कैटायन के, और कैटायन के पोलराइजिंग पावर के तो और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं किसके, पोलराइजेबिलिटी ऑफ एनायन के, यही बताया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए बी एंड सी। इसका एक्सप्लेनेशन दिया हूं, A B and C are correct, D नहीं सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the number of species having square planar shape from the, अच्छा इसमें बताना स्क्वायर प्लेनर शेप क्या होगा। एक बार आप स्क्वायर प्लेनर के लिए दो कंडीशन हम बताए थे, एक या तो hybridization डी एस पी टू आ जाए या फिर एस पी थ्री डी टू आ जाए, तो ये दोनों कंडीशन जिसमें होगी वही होगा। तो S D S P two and S P three D two जिसमें आ जाएगा वही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या, in an ice crystal each water molecule is hydrogen bonded to dash neighbouring bond. अच्छा ये क्वेश्चन, इसका आंसर क्या होगा, <coughs> इसका फोर नेबरिंग एच मॉलिक्यूल, फोर क्यों, hydrogen bonding occur between hydrogen and strongly electronegative atom like F and O. In water, ice hydrogen bonding occur at there is hydrogen as well as oxygen both present. Water has two hydrogen atom and one oxygen atom. The oxygen of one water molecule has two lone pair of electron, each of which can form hydrogen bonding with the hydrogen of two other molecule. Hence, each water molecule is hydrogen bonded with four neighboring molecule. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर। आंसर क्या हो जाएगा, फोर। ये आंसर का क्या हो जाएगा, फोर। ये हमारा फर्स्ट लेक्चर था, ये हमारा क्या था, फर्स्ट लेक्चर था previous year question chemical bonding का। और भी दो तीन लेक्चर आएगा। तो आप लोग क्या करना है कि एक बार इससे प्रैक्टिस कुछ और भी क्वेश्चन आप लोग करिएगा, टेलीग्राम चैनल पे दे देंगे आपको लिंक, आप उसमें से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो थैंक यू।